हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं आर के मीणा आपके अपने YouTube channel RKM tech info पर आप सभी साथियों का तहे दिल से हार्दिक स्वागत करता हूं। साथियों, राजस्थान पशु परिचर भर्ती 2024 के फॉर्म की अंतिम तिथि जा चुकी है। पशु परिचर के 5934 पदों के लिए 19 जनवरी 2024 से 17 फरवरी 2024 तक आवेदन लिए गए थे। दोस्तों, राजस्थान पशु परिचर में कुल कितने फॉर्म भरे गए, परीक्षा तिथि कब है, पशु परिचर पद पर भर्ती होने पर आपको क्या काम करना होगा, कितने घंटे की आपकी ड्यूटी होगी और कितना वेतन मिलेगा, इन सब के बारे में इस वीडियो में आपको विस्तृत रूप से बताएंगे। इसलिए आप अंत तक हमारे साथ बने रहे और अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि दोस्तों राजस्थान सरकार की समस्त भर्तियों के संबंध में नवीनतम व सटीक जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। राजस्थान पशु परिचर पद की शैक्षणिक योग्यता 10वीं पास रखी गई थी और इसमें कुल 5934 पदों के लिए आवेदन मांगे गए थे। पशु परिचर पद के लिए दोस्तों राजस्थान में इससे पहले वन रक्षक भर्ती परीक्षा 2021 के सबसे अधिक फार्म भरे गए थे 22 लाख। उसके बाद रिकॉर्ड पशु परिचर भर्ती में 5934 पदों के लिए 17 लाख के लगभग आवेदन प्राप्त हुए हैं। दोस्तों हर एक पद के लिए दो सौ सत्तानवे अभ्यर्थियों के बीच इसमें प्रतिस्पर्धा रहने वाली है और यह परीक्षा करवाना भी चुनौतीपूर्ण रहेगा। प्रदेश में भाजपा सरकार की पहली भर्ती राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की 5934 पदों के लिए पशु परिचर भर्ती 2023 के लिए रिकॉर्ड 17 लाख से अधिक युवाओं ने आवेदन किया है, यानी हर पद के लिए लगभग 300 अभ्यर्थियों के बीच इसमें कंपटीशन रहने वाला है। विधानसभा चुनाव से पूर्व 6 अक्टूबर को यह भर्ती निकाली गई थी, लेकिन 3 दिन बाद 9 अक्टूबर को आचार संहिता लगने के कारण इस भर्ती परीक्षा की प्रक्रिया को आगे खिसका दिया गया था और उसके बाद 19 जनवरी से लेकर 17 फरवरी के मध्य इसके दोबारा आवेदन करवाए गए थे और इसमें 17,64,348 अभ्यर्थियों ने 17 फरवरी तक आवेदन किए थे। इतनी बड़ी संख्या में आवेदन आने पर राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड इसके जो परीक्षा का टाइम टेबल जारी किया गया था उसके चरण बढ़ाए भी जा सकते हैं। दोस्तों परीक्षा सितंबर में 21, 22, 23 और 24 सितंबर को ये परीक्षा तिथि इसकी घोषित की गई थी। या तो परीक्षा दो पारियों में ली जाएगी, तब जाकर इन अभ्यर्थियों के परीक्षा करवाई जा सकती है। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के अध्यक्ष आलोक राज जी का कहना है कि पशु परिचर पद के लिए आवेदन की प्रक्रिया पूरी हो चुकी है और 17 लाख से अधिक आवेदन प्राप्त हुए हैं। परीक्षा तिथि पूर्व में जारी की जा चुकी है और परीक्षार्थी अब राजस्थान पशु परिचर भर्ती के एग्जाम के लिए जुट जाइए, क्योंकि दोस्तों आपके पास।
लगभग पशु परिचर परीक्षा की तैयारी के लिए आपके पास लगभग छः महीने का समय है, अतः इसमें आप पूरे तन मन धन से आप परीक्षा की तैयारी में जुट जाइए। दोस्तों, इसका सिलेबस ज़्यादा बड़ा नहीं है और आप नियमित रूप से इसकी तैयारी करेंगे तो निश्चित ही आपको सफलता मिलेगी। पशु परिचर के पद पर भर्ती होने के बाद आपको दोस्तों राजस्थान सरकार के जो भी सरकारी पशु चिकित्सालय है उसमें आपको ड्यूटी करने का मौका मिलेगा, जिसमें आप पशु चिकित्सक यानी वेटरनरी डॉक्टर या वेटरनरी कंपाउंडर के साथ आपको काम करने का मौका मिलेगा। इसमें दोस्तों आपको सीखने को भी बहुत कुछ मिलेगा। दोस्तों आपको इनके अटेंडेंट यानी हेल्पर के रूप में काम करना होगा, साथ ही साथ ही पशु चिकित्सालय की साल संभाल भी आपको ही करनी होगी। इसलिए जो अभ्यर्थी ग्रामीण परिवेश से हैं, किसान हैं, उनको इस नौकरी में किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, क्योंकि दोस्तों ये उनका प्रतिदिन का काम है पशुओं के साथ रहना और काम करने का। साथियों, पशु परिचर पद पर भर्ती होने वाले अभ्यर्थियों की पशु चिकित्सालय में कितने घंटे की ड्यूटी होगी? दोस्तों वहाँ पे कार्यरत समस्त चिकित्सक, कंपाउंडर, पशु परिचर व अन्य कर्मचारी की ड्यूटी सबकी सम्मान होती है। पशु चिकित्सालय इमरजेंसी ड्यूटी में आता है और पशु चिकित्सालय का समय सर्दी और गर्मी में अलग अलग होता है। वैसे सर्दी में नौ से तीन और गर्मियों में आठ से दो बजे तक ये होती है, लेकिन यदि कोई पशुपालक अपने पशु को लेकर अस्पताल में आता है तो उसको देखना होता है, चाहे वो किसी भी समय लाए, आपको मुख्यालय पर रहना होता है। और किसी प्रकार की महामारी या अन्य कोई प्रकोप होता है तो उसमें आपको चौबीस घंटे ड्यूटी देनी पड़ सकती है। पशु परिचर पद पर भर्ती होने पर वेतन क्या मिलेगा? दोस्तों, पशु परिचर पर पद पर भर्ती होने पर दो वर्ष तक आपको फिक्स वेतन दिया जाएगा, यानी आपको ट्रेनी माना जाएगा। दो साल तक आपका परीक्षा काल रहेगा। परीक्षा काल में आपको लगभग बारह हजार के लगभग फिक्स वेतन दिया जाएगा। दो वर्ष बाद आपको एल फर्स्ट यानी सत्रह सौ ग्रेड पे के अनुसार आपको पे मैट्रिक लेवल एक के अनुसार आपको वेतन दिया जाएगा। इसमें दोस्तों आपके बेसिक सत्रह हज़ार सात सौ रुपये, इसके साथ H R A, D A व अन्य भत्तों सहित आपको कुल मिलाकर पच्चीस हज़ार से अधिक सैलरी दो वर्ष बाद मिलेगी और हर वर्ष आपका वेतन वृद्धि होती रहेगी। अतः साथियों, जिन अभ्यर्थियों ने पशु परिचर पद के लिए आवेदन किया है उनको अभी से तन मन धन से तैयारी में जुट जाना चाहिए, क्योंकि दोस्तों आपने यदि इसमें फॉर्म भरा है तो आपने नौकरी के लिए सपना सजोया है और इस सपने को आपको पूरा करना है। इसलिए आप नियमित रूप से परीक्षा तक छः से सात घंटे नियमित पढ़ाई करते हैं तो आपका इसमें सिलेक्शन कोई नहीं रोक सकता।
क्योंकि दोस्तों आप यदि अपना हंड्रेड परसेंट देंगे तो भगवान भी आपका साथ देगा और आप परीक्षा में अवश्य सफल होंगे। राजस्थान पशु परिचर से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न और नवीनतम अपडेट हमारे यूट्यूब चैनल व टेलीग्राम ग्रुप पर आपको मिलती रहेगी, इसलिए हमारे यूट्यूब चैनल व टेलीग्राम ग्रुप RKM tech info को ज्वाइन कर ले और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल आइकन प्रेस करें जिससे नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको तुरंत प्रभाव से मिल सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।